हाई शारको यह रही तुम्हारी मरीना और जैग मोश्किल है आपके राप जीना यह करिश्म कैसे हो गया यह लोग कॉल है यार हलो सार हम आपके सर्वेंट्स हैं इस फटीचर के पास खुद का कच्छा नहीं है सर्वेंट्स कहां से आ गया है अपना मुबंद रखो और यह देखो यह हमारे फोकटिया नगरी के राजा है मुझे भी तो दिखाओ जिल्ग महाराज की जैहो क्या बात मुझे तो मेरी आखो पर खुद को यह की नहीं हो रहा है यार कैसा लगा आपको यह बंगला ठीक है लेकिन यह क्या है इससे दबा के देखता हूँ औरे जिग तेरी किसमत तो चमा गए हमारे राजा को हाथ नहीं लगाना जिग यह दोनों तेरी धिली बोडी के बोडी गाड़ है जब भी तु यह बटन दबाएगा यह तुझे बार-बार प्रोटेट करने के लिए आएंगे अब आएगा मज मरीना आज तो तुम्हें खाने से मुझे कोई नहीं रोख सकता हूँ इस एक तरी इतने हिमात बड़ा आया मैंडम जी को खाने वाला मोले तो मुझे इनके डाल में कुछ खाना लगता हूँ आज सर अलसे पार-पार बटन दबा के हमारा टाइम वेस्ट मत किया करो अंडेस्टेंड बेटर यू अंडेस्टेंड मरीना के लिए अभी मारता हूँ मौके पर चौका यार वे चलाओ सर बुला रहे हैं जल्दी चलो जल्द गाइस जल्द चलो पीछे हटो यह मेरी खास महमान है यार ठेलेंगे लेकिन बात में ऐसेट मेरे जुश्मन अडम जी को कहाई लेके जाना है काम ड़न ड़ना ड़न उठाओ ना खड़े खड़े मेरे मूँ क्या बेख रहे हो यार ए शरको दम है तो यहां देखो यह लो ओए मुझे तो चीनी कम समझता है तुम पानी करा है छोड़ दे मुझे वर्ना फिर से एमर्जनसी चलो देखते है रहे बोलो दो भाई का शंडर मेल मुझे जेल जैसा क्यों लग रहा भाई लगता है आज मेरी पिटाई पक्की खाबारदाल हमारे राजा को हाथ भी लगाया तू शरको आज तुने गलत वकपर जीद के साथ पंगा ले लिया है इसके तोनों बोडी गाड तुझे नहीं छोड़ेंगे मेरे रास्ते काटा साफ हो गया मैं जा रहा हो मरीना को खाने हमारी इजाजत कभी ना तुम कहीं नहीं जाओगे क्या ये क्या है मैं इसमें कैब कैसे हो गया यार बचाओ अरे मरे राजा दरने के कोई बात नहीं हम लोग है अरे बोले तो इनोंने तो भाई के ताजमल में भाई की समाधी बना दिया जलो मशीन का उध्गटन करते है क्या बात है हमारी महनत सफल हो गई अब इस खिलोने से हम खुब पैसा कमाएंगे जिक को राजा बनाना तो एक बहाना था दरसल उसका खिलोना बना कर उसे मार्केट में बैशना था बोले तो भाई टेंशन मतलो यह सर्कृट आपको साथ कभी नी चुड़ेगा वाई चेर्किट मुझे बैच आले यार ओए पिनातीर के तीर कमान तो मैं मैं अपने धाई किलो के हाग का दम दिखाने आया हूँ नाराज मत हो ना यलो तुम्हारे लिए अजी कखिलाना गुस्चा थोख दो क्या बात ठीक है बोबर नहीं साइड में जाके थोखता हो बाई बोले तो लगता है इन्होंने बिल्लिंग से जादा खरचा इस काच पर किया बाई ये काच टूटती क्यों नहीं बोले तो आप ताकत से नहीं दिमाग से काम लेना होगा बाई एक केले के वज़न से ये काच कैसे तूटेगी यार जग यह सर्किट के दिमाग का कमार जैसा तू नहीं समझेगा यह आवाज कैसी चिलगोसे तुने हमारी मेहनत को मिट्टी में मिलाती अब मैं आजाद हूँ आजाद पंची के तरह नहींगा यार हमारे होते तू बचाओ यार यह हमारा राजा नहीं है समझे मैं जी की जहान खत्रे में है इन क्रोकोडैल के जबान को ज्यादा ही लंबी हो गई है मैं जी आप सेफ हो लेकिन अब इन की सिंदगी अनसेफ है बिना गुटली क्याम अभी करता हूँ तुम्हारा काम तबाम अरे टेंशन मतले यह ले एक पर एक खिलो ना थ्री क्रोकोडैल को अब वापसी के रास्ता दिखाता हूँ जहां से आये थे वाई चले जाओ बोला तो क्या समझाया श्रकु भाई उनकी अकल तो आप तक ठीका ना लगा लोगी मैडम जी को खिलोना कहीं उसने मैडम जी को नहीं पकड़ लिया यहां तो सब के पास खिलाओने है क्योंकि देखो ना खुदी पोस्ट दे रही है मरीना हलो मैडम जी चलो हमें इस बार लगता है खिलोने से ही काम चलाना होगा कोई बात नहीं यह कल की बासी खबर पढ़ने के चक्कर में फिर से अपना आज बिगाड़ेगा यह देखो आप बिगाड़ लिया फिर से सारा लगेज जिग के सिर पे बोले तो भाई की तो चपाती बन गई बार निकल लेगी कोशिश करो और ना मेरा दम निकल जागा भाई बोले तो यह क्या हो या दिखता नहीं घोड़े है लगता है रास्ता भटक गए है मैडम जी के बच्चे तेरा परेथा बनाऊंगा और मैं मैडम जी को खाया हूंगा वाउ क्या कमाल का आइडिया आया है सेर केट जिग तरी सस्पेंस स्टोरी बाद में पहले इनकी लव स्टोरी चनले दे बाई बोले तो दिल भी मतलो थोड़ी देर की तो बात है मैडम जी आज तब मैं आपको हरा के छोड़ूगा मरीन ठेला छोड़ो मेरे साथ चलो मैं तुम्हारे लिए घोड़ा लेकर आया हूँ चल मेरे घोड़े तीक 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 हुआओ यह क्या इस सब भूग लगी थी खड़ी हो जो बड़ जो हाथ बिलाओ बारी गुड़ भाई हैलो मिस्टर जीक इस बार विदाउट फेल मैं मरीना को लेकर दी जाओगा मेरा दिमाग घोड़े से भी ज्यादा तेज चलता है याँ चल मेरे घोड़े तीक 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 वाँ मैं खाने के पिछ नहीं भागता खाने को अपने पास खीचता हो जिग पिटने के लिए दयार हो जाओ बुले कर टेप डॉंस ब्रेप डॉंस बली डॉंस बहुत अच्छा किया तुमने और आपको क्या हुआ भाई गाजर से मेरा पेट नहीं भरा है। आया है तब से मेरे धिमागी खा रहा है। आइडिया। मैं घोडा नहीं। घोड़ी ले जाओंगगा यार बोलो तो पताने भाई कर क्या होगा। इस पर घोड़ा नहीं। घोड़ी पर मरीना को ले के जाओगा चल मेरे घोड़ी मेरा योगा क्लास का वक्त हो गया है लगता है शकल बिगणने के बाद ये से अखल आएगे बोले तो भाई फिर से हटी तुलुआ के आगे कोई बाद नी भाई इस बार आपका प्लान फेल नी होने दूगा बक्की बाद माडम चाही आपके लिए मैं सिंदे की भर हारने के लिए तैहार हो ओए मेरा टैनिस बैट नहीं शाय को क्या आने तक मैं क्या करूंगी बूलो तो भाई आपको कम बुल गया ये शायर को कलाब फार फार के रो क्यों रहा है यार अब मैं कुछा नहीं छोड़ोगा धन्नो जलती भागो यार आज मेरी जान तुम्हारे हातों में है तो मैं क्या करो आज मेरे घुत्नों में दर्द है पतने इन क्या हो गया भाई फूलो को बचो चाल बांडू आज दुश्मनों को धूल चटा कर ही तम ले जाए कुछ और चटा यार धूल से मुझे अलेर ची है इन घुडों की तरह इनके अकल के घुड़े भी रुगल है एक ही जगा पर एक्षन हो रही है रियाक्षन का कुछ पता नहीं मुझे थोड़ा शॉटकट लिना होगा ओए जिग मेरा घुड़ा तेरी घुड़ी से ज्यादा तेस है मैं आ रहा हूँ हुए यह क्या हो गया इसका घुड़ा कछुए के चाल चलने लगा है अच्छा है चल मेरे घुड़े ठीक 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 बंद कर अपने खेट पेट मैंडम जी अब मैं मरीना को खा लूँगा यार तरी किसमात की तरह घौड़ी ने भी यूटन ले लिया है अब तो मरीना के बदल है मार खाके अपना पेट भर मेरा 200 किलो का है कबसे तेरा इंतिजार कर रहा है रहे बचाओ अरे अधर में चल्वी जिट रहा है चेंज कर वरना मेरे फेस का हुलिया चेंज हो जाएगा यार इन दोनों की आखों ही आखों में इशारा हो गया और जिख शारकों के ढाई किलो के हाथ से बच गया अरे दश्मन तो पुछे छोट गया आइडिया ये लाल मिर्च अच्छे अच्छों की तब्याध हरी कर देती है वह उसे आग उकल्ले वाला ड्रेगन तो देखा था लेकिन कछुआ पहली बार देख रहा हूँ चल धन्नो चल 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 ला हाई हैंसम हाई मेरे दिल की राने धन्नो चल दी चल ला यार वरना मरीना मेरे हाथ से निकल जाएगी फिर से दोर किला उस तेरे शुरू हो गई हाँ तेरी धन्नो और मेरी मैडम जी जग तुना धन्नो और मारीना को भगाकर अच्छा काम नहीं किया रब बनाता है जोड़ी ओए जिग लाता के तुछा अकल आएगी थोड़ी शारको तुम में नहीं मिलायो वो क्या हैना मैडम जी जिंदेगे के लिए तीन चीज़े बहुत ज्यादा जरुरी होती है लव दोस्ती और प्यार अगले एक शाम धन्नो और मारीना के नाम इनकी लव स्टोरी का जवाब नहीं ऐसा फिल्मी प्रपोज तो मैंने कभी फिल्मों में भी नहीं देखा नारम जी मैंने कब से आपकी राहों में नजरे बिछा रखी है यूकी धन्नो की घुटन में तर्थ था इसलिए देर होगी शार को यह देखो खोधा पहाड निकला चुहा चल धन्नो चल वरना मौल में लगा से खुट बहो जाएगा बाई बोले तो जो लोग वेजीटेबल देखकर मूँ फुलाते हैं उन्हें हिपनोटाइज करते ही वो वेजीटेरियन बन जाते हैं भाई भाई को इस थरीपी की सक जरूरत है लातों के भूद बातों से नहीं मानते हेलो शेर को लानमजी आप हटिये इसका हिसाब किताब आभी पूरा किये देता हूं शेर को तुम चाहे जोग कर लो मैं मरीना को खाए बिना चुप नहीं बैठूंगा अरे क्या रेंगने वाले किड़े की तरह प्राक्टिस कर रहा है अरे काम बन गए यह क्या है यह यह जीख आज से तुम प्यूर वेजिटेरियर हो तुम्हें गाजर खाना पसंद है आज से तुम मरीना को नहीं सिर्फ गाजर के बारे में सोचोगे सर्फ गाजर गाजर मेरा होग्रेट गाजर मुझे मेरी आखो पर यह कि नहीं हो रहा इसका टेस्ट लेता हूँ है इपनोटाइज कासान मैं तो कुछ और ही समझा था उपर वाले तुने मेरी सुनली अब मुझेस की कोई ज़रात नहीं यह क्या है मुझे मठली खाने है और इसे मैं सिर्फ मठली खाऊंगा मठली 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 वह क्या बात है अपना जीग तो एकदम जेंटलमेन बन गया है काजर खाने से दिमाज चूस्त और बोडी तंद्रूस्त रहती है जोकर बेलको लाई मैडम जी कहां चली गई मैडम जी मैं तुमें बताता हूं कि गाजर कैसे खाते हैं यह देखो शारकोदी ग्रेट हमेजा गुस्से में रहता है यार मेरे पेट में चूहे तांडाओ कर रहे हैं यह तो मैं भी दिखा सकता हूं यह देखो लगता है जैसे इसके दातों में मोच आ गई है बड़ा आया सूपरस्टार बनने जीरो कहीं मिल गई मरीना इसे खा के अपने भूख मिटा लेता हूँ मरीना को खाने चला था और खुदे ड्रेगन फॉल का खाना बन गया आडम जी चलो अपना फेवरेट गेम खेलते हैं आज तो जेक के साथ खेलते मज़ा आज आएगा मुझे रूला के हस्ते हस्ते चली गई लेकिन मैं माडम जु को अकेला नहीं छोड़ूगा जेक फिर से कोई हस्ते वाला जोक सुनाओगे आडम जी इस जोकर को खेला कहाता है शरको जाओ जाके बॉल लेकर आओ ठेक हा जाता हूँ दटोड़ा कही का कबाब में हटी चला गया काश टेनिस की जगा मेरे हाथ में इसका सिर होता मरीना मुझे कहा मिलेगी बिल गाई आज ही चोर बाजार से ये कैप फ्री में खरीदी थी बाडम जी आपके लिए कोतोग मिनार बनाने जा रहा हूँ अच्छा जोग था जिक और कोई किसा सुना ना अरे मिटी तो हद्ब हो गई वो रहा और एक फिलर सिगभ तका हो गया मरीना मुझे जलने की बू आ रही है चलने वाले कोई जलाने में मज़ा आएगा मुझे चाय में गिरी मक्षी कितने बाहर निकाल कर फैक दिया और जोर-जोर से हस भी रहे है वो रहे मरीना के पर मिल गया मुझे मेरा खाना शरको की मुझे काली पहले ही टेंशन कम था जो तो भी आगया पेंशन लेने जग मैडम जी को छोड़ दे छोड़ शेयर को यह तुम बहुदा पड़ेगा पहले मैडम जी को बचाएंगे फिर अपना हिसाब पूरा करेंगे मन्जूर है फिर तेर किस बात की यहर मैडम जी को बचाने काम मेरा है तुझे का मरीना को बचाने का कॉपी राइफ मिला है मैडम जी को बचा लिया मरीना को बचाना तेरे पसकी बात नहीं है अरे अब मेरा खाना मरीना बोला तो पाले दिये तो क्या कर रहा है जो अब मुझे मरीना को खाने से रोकेगा उसका यही हाल होगा अब कोन आया यह फ्रफ फिल्म के सूपर फ्रफ हीरो है हीरो चाहे कोई भी हो मुझे तो उसे सर्फ एक लाट ही दिखानी है अरे इसके पैरों से निकलती बदबुस होंके अच्छा खासा इंसन कोमा में चला जाता है फिर तू क्या चीज आए मेरे कुम्फु गाजर कराते क्या के तेरी दाल बिलकुल लह गलेगी यहु कहां चला गया लगता है मुझे डर के भाग गया यार मैदान छोड़के भागना मरिया अरत नहीं यह भी गला काम से मरीना जाओ चोड़ा मधे गंदे बदबदार पाइलेट पहलेगे तहां क्या सरकीट अब सब कुछ तेरे हाथों में है वह रहा लोकेट भाई बुले तो मरीना को बचाने दिलिया कुछ भी करेगा हे पाइलेट तुझे मरीना को छोड़दा होगा यह क्या है तितली उड़ी उड़ती चली रुको मरीत मारे साथ आ रहा हूं मेरी तितली रानी बारखोरतार यूकी मैं बच गय मैंने मरीना को बचा लिया यार यह तो विलन से हिरो बन चुका है इसे फिर से विलन बनाना होगा जेग तुम्हें मरीना को खाना है तुम्हारी आखों में बस मरीना ही मरीना है तुम्हें मरीना को खाना है खाना है मरीना तो ने फिर से मैंगम जी को खाने की कोशिश की बाइ बाइ जग मारीना मैं चांद पर सहर करने जा रहा हूँ तुम चाहो के मेरे साथ आ सकती हो नाव बला यह भी कोई पूछने की बात है अब जिक कौन से नहीं चाल चल रहा है मरीना कुछी देर में हम चांद पर होंगे क्यों की मर्ना आएगा वाई बोले तो मैंने आग लगा दिया है मरीना को आप पका लेना वाई चांद की बहाने इसे खालूंगा कोने तुने फिर से यह ननस्टाप एक्स्प्रेस पता नहीं कहा जाके रुक्या कि बोले तो यह क्या हो यह जाना था जापान पहुंच गे चीन अब इनका क्या होगा भाई सारी मुसीबत की जड़तु है और मेरा कॉस्ट्म जल रहा है कोई बचाओ पापा जरूर तुना चोर बाजार से सस्ते वाले कॉस्ट्म चोरी करके लाया होगा बोले तो जल्दी सही ने बचाने का फॉर्वला ढूलना होगा चल सरकीट बेटा लग जा काम पे भाई बोले तो काउंटी की हिसाब से ये तीनों सीधे इस जाला मुखी पाड़ के अंदर गिरेंगे और इने नीचे गिरने में करीब छे से साथ घंटे लगेंगे ये तो बहुत जगा है तब दक मैं आराम से कुछ ना कुछ कर लूँगा वाई और ये का मुश्किल भी नहीं वोना तो बहुत असान है अरे हाथ पाँ मारने से कुछ नहीं होगा तुम्हारा गिरनात आया है तो क्यों अपनी बेकार में एनर्जी वेस्ट कर रहे हो शार को तो अपनी घोड़े बेचने की नीद में चला गया क्यों ना में मौके का फायदा उठा लूँ खुद की जान के लाले पड़े हैं फिर बेच से हारी भड़ी सुझ रही है एक बार मेरे हाथ लग जा ओई बापा मुझ पर एक ऐसान करना मुझे अब और नहीं है भागना यह मुझे चैन से सास भी नहीं लेने देता शार्को हम कब तक नीचे गिरेंगे नीचे जाने के पाद भी तुझे कौन से जंड़ी गारने है मेरे हाथों से मार ही तो खानी है अरे पाप्रे शार्को नीचे तो एरोप्लेक के ट्रूपिट लगी है अब हमारा क्यो होगा धर्थी की तड़ा आस्वाल ने भी एरोप्लेक के वज़ा से ट्रैफिक जेफ कहीं करना दो इनका काम तमाम पार्टी तो पार्टी है एपे पुरे बचाओ अब तुम्हे मैं तो क्याते हूं खुद भी नहीं बचा सकते अब मेरे रास्ता बिल्कुल साफ है ओय मेरी कमारी यह जिक का बच्चा अपनी हरकतों से कभी बास नहीं आएगा लेकिन मैं भी आसानी से हार मालने वालों में से नहीं हूँ माडम जी को बचा करी चांगी सास लोगा माडम जी प्यास कातना भी कितना भादुरी का काम है कट्टा खुद है लेकिन रुलाता सब को है अब तरे आखों सास नहीं नदिया बैंडी जिक मेरे प्यारे दुश्मन अखिर दुश्मन ही दुश्मन के काम आ गया अब किरे नहीं शोर्कों कितने प्यारे हो सौरी भाईया अंग्रेस चलेगा सौरी छोड़गा इस कर्मी के मौसम में तुने मझे डिस्टब किया आप तुझे इसकी साजा मिलेगी बारापार मिलेगी अब यह बादल तुम्हें चान से जीने नहीं देगा तुम तो राख बन गए है मैं चला मरीना को लेके ना जाते जाते लाइट साब करने की क्या सुर्रती मौझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है मेरा खाला बनने के लिए तैयार हो जाओ धूपते कर रही है इसका मतलम बादलों का साया अब हट जाएगा चिलाओगे बचाओ पर अब तुम नहीं बचोगे इसे ही तहिता है हम तो गिरेंगे लेकिन साथ में सब को ले गिरेंगे अब हम नहीं बचोगे बाल गरेगा दुपरा इसी हरकत नाडम जी को क्या हुआ नाडम जी दिल छोटा मत करो हम भी तो अपते साथ है ना शारको तुम्हारी बाते सुनके मरीना का दिल इतना भर गया कि आखोज से ओवरफ्लो होने लगा और यहां सर्किट का काउंटडाउन शुरू है फिर भी काम खत्म नहीं हुआ तो उसने शाटकट अपना लिया दाडम जी असे आसु बहा बहा कर कितने टेशी बेपर वेस्ट करोगी बोले तो अखिरकार मेरा पेपर प्लेन फॉर्मॉला काम आ गया भाई मैं बहुत गलत कर रहा हूँ मरीना को खाये बिना जाना मगे ठेक नहीं लग रहा रिवस मारता हू मरीना मैं रहा हूँ यह पर्फिट दाडम जी तक कर्शों से पहले मुझे दूस्तर ने पटना होगा मैंने भाई को बचा लिया भाई मैं कहाँ हूँ जुमीन बच गई लेकिन वह दोनों तो उपर ही है सर्के कुछ करो ना जाल दी करो उने मचाब बोला तो बच्चे की जान लोगी क्या बस यही एक आइडिया मेरे पास जाने से पहले दोनों मरीना को मिस्स कर रहे है शर्को ने मरीना की फोटो दिल में बसा ले और जिग ने मरीना की जगा उसकी फोटो खा ले जिग मेरे प्यारे दुश्मन जाते जाते एक आखरी बर गले मिलते हैं दूख तो बहुत हो रहा है कि आप हम एक दूसरे से नहीं लड़ पाएगे तुम तो नहीं गिरना बोले तो भाई रुमाल तुमा छोटा है अर्जिस्ट कर ले ना हुआ हट्टी टूटी तो क्या हुआ कम से कम जमीन पर तो गिरें आहा हुआ यह फिर मैडम जुको लेके भागा इसको तो आज में सिख कबाब बना के पाउप के सब खाऊंगा बोले तो यह तिनों कभी नहीं सुदरेंगे लेकिन कम से कम आप तो सुदर जाओ भाई